कि सामने रखता हूं, आज भी जो दिली के अंदर परिस्थिती है, हमारे हॉस्पिटल में जो प्रबंधन है, फिलहाल अपने कंट्रोल में हैं, दिली में हॉस्पिटल बेड्ज की कमी नहीं हैं, अभी लेटेस्ट डेटा के इसाफसे 5000 से ज्यादा बेड अभी खाली हैं, दि लिकिन मेरी आप लोगों से निवेदन है, अगर कुछ एक अस्पतालों के अंदर माल लीजे बैड्स भर गए हैं, और आप इंसिस्ट करते हैं मुझे तो इसी अस्पताल में जाना है, यह दिक्कत है, अगर आप बड़े चूजी हैं कि मुझे तो इन दो में से किसी अस्पता में एडमिशन कराइए जी, यह दिक्कत है, इस वक्त इतनी बड़ी महमारी में हमारी सबसे बड़ी प्राथमिक्ता है कि जो भी वेक्ति बिमार हो रहा है, उसको कहीं न कहीं उसकी जान बचाने के लिए, उसकी स्वास्त ठीक करने के लिए, उसका इलाज करने के लिए, उस अस्पताल में चाहे इस अस्पताल में हो चाहे उस अस्पताल में हो मेरा आप लोगों से निवेदन है कि आप ये इंसिस्ट मत कीजिए कि मेरे को इसी अस्पताल में जाना है वो हमारे लिए मुश्किल होगा लेकिन अभी फिलहाल आपका मुख्यमंत्री होने के नाते में हो सकता है लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि दिल्ली के अंदर इस टाइम प्राब्लम हो गई दिल्ली में इस वक्त भी पांच हजार से जादा बेड्स एवेलेबल हैं आज मेरी सुबह से कई मीटिंग हो चुकी है हम और भी बड़े स्तर के उपर बेड्स बढ़ाने की प्रयास क कर रहे हैं ताकि और जादा बेड्स की केपैसिटी बढ़ाई जाए जिससे कि लोगों को सही इलाज समय पे मिल सके लेकिन स्थिती जैसे हम देख रहे हैं रोज केसिस बढ़ते जा रहे हैं इस ठिती को कंट्रोल करने के लिए दिल्ली सरकार ने कुछ निर Image साफ की साथ मीटिंग हुई थी और सबने मिलके ये निरने लिये हैं कि वीकेंड के ऊपर कर्फियू दिल्ली के अंदर लगाया जाएगा इसका कारण ये है कि लगबग हफते के दौरान वर्किंग डेज के दौरान आदमी को अपनी कमाई करने के लिए जाना होता है आदमी को अपने हैं जो कि कर्टेल की जा सकती है जो कि जिसके ऊपर अंकुष लगाया जा सकता है उससे बहुत ज्यादा लोगों को दिक्कत नहीं होनी चाहिए इसलिए चेन तोड़ने के लिए वीकेंड के ऊपर ताकि लोग ज्यादा संपर्क मिना है वीकेंड के ऊपर कर्फियू लगाया कि dates decide हो चुकी है, सब कुछ तयारिया हो चुकी है, हम नहीं चाहते कि उनको किसी तरह की तक्लीफ हो, ऐसे लोगों को जो essential services हैं और खास कर जो शादियां हैं, उनको हम curfew passes देके उनको allow करेंगे, उनका movement हम allow करेंगे, वो curfew passes के apply कर सकते हैं और उनको जल्द से जल्द बिना क किसी harassment के हम curfew passes देंगे, malls, gyms, spas और auditoriums को फिलहाल बंद करने के निर्देश दिये जा रहे हैं, cinema halls 30% की capacity पे चल सकते हैं, weekly markets जो हैं, वो एक weekly market per day per zone के हिसाब से allow किया जाएगा, और weekly market में ज्यादा भीड़ ना हो, इसके लिए भी special इंतिजाम कुछ किये जा रहे हैं, जिसके आज order निकाले जाएंगे, restaurants में, अब वहाँ बैठके खाने की इजाज़त नहीं होगी, केवल home delivery permit की जाएगी, और सभी markets के अंदर, public places के अंदर enforcement को और ज्यादा सक्त किया जाएगा, ताकि social distancing और mask को implement किया जासेगे, ताकि लोग mask पहने, अभी हम देख रहे हैं कि, कई सारे लोग बिना mask के घूम रहे हैं जो कि आपकी सेहत के लिए, दूसरों की सेहत के लिए नुकसान दायक हो सकता है, ये सारे restrictions हम आपके लिए लगा रहे हैं आपके परिवार के लिए लगा रहे हैं आपकी सेहत के लिए लगा रहे हैं आपके जिंदगी के लिए लगा रहे हैं मैं समझ सकता हूँ कि इन restrictions के विज़े से आपको काफी तकलीफ होगी लेकिन आप ये भी समझ रहे होंगे और पूरा साथ देंगे सरकार का मेरा पूरा साथ देंगे कि ये restrictions इस वक्त लगाने कितने जरूरी है इन सभी restrictions को पालन करने के लिए मैं आप सब से हाज जोड़ के सहयोग की अपील करता हूँ मैं उमीद करता हूँ कि ये जो करोना की चौथी वेव आई है इस चौथी वेव को भी हम सब दिल्ली वाले मिलके पहले जो तीन वेव आई थी उसकी तरह से हम ज़रूर सफल होंगे जल्द सफल होंगे ताकि हम लोगों को इससे भी जल्दी मुक्ते मिल सके नमस्का अरविंद के एजरिवाल की प्रेस कॉंफरेंस और अरविंद के एजरिवाल ने प्रेस कॉंफरेंस में सबसे बड़ी बात सबसे पहली और एहम बात ये वीकेंड कर्फ्यू शुकरवार रात से लेकर सुंबार सुभात तक कहा कि बेड की किसी तरह की कोई कमी नहीं है लेक अबी लेटेस्ट डेटा के इसाब से पांच हजार से ज्यादा बैड अभी खाली हैं दिल्ली के अंदर पांच हजार से ज्यादा बैड खाली हैं लेकिन मेरी आप लोगों से निवेदन है अगर कुछ एक अस्पतालों के अंदर माल लीजे बैड भर गए है और आप इंसिस्ट करते हैं मुझे तो इसी अस्पताल में जाना है यह दिक्कत है अगर आप बड़े चूजी हैं कि मुझे तो इन दो में से किसी अस्पताल में अडिमिशन कराईए जी इस वक्त इतनी बड़ी महमारी में हमारी सबसे बड़ी प्राथमिक्ता है कि जो भी वेक्ति बिमार हो रहा है उसको कहीं ना कहीं उसकी जान बचाने के लिए उसकी स्वास्त ठीक करने के लिए उसका इलाज करने के लिए उसको दिल्ली में कहीं ना कहीं बैड मिलना चाहिए इस अस्पताल में हो चाहे उस अस्पताल में हो मेरा आप लोगों से निवेदन है कि आप ये इंसिस्ट मत कीजिए कि मेरे को इसी अस्पताल में जाना है वो हमारे लिए मुश्किल होगा लेकिन अभी फिलहाल आपका मुख्यमंत्री होने के नाते में आपको एश्वार कर रह लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि दिल्ली के अंदर इस टाइम प्राब्लम हो गई दिल्ली में इस वक्त भी पांच हजार से जादा बेड्स एवेलेबल हैं आज मेरी सुबह से कई मीटिंग्स हो चुकी है हम और भी बड़े स्तर के उपर बेड्स बढ़ाने की प्रयास कर रहे हैं औक्सीजन बेड्स बढ़ाने की प्रयास कर रहे हैं ताकि और ज्यादा बेड्स की कैपैसिटी बढ़ाई जाए जिससे की लोगों को सही इलाज समय पे इलाज मिल सके लेकिन स्थिती जैसे हम देख रहे हैं रोज केसे बढ़ते जा रहे हैं इस थिती को कंट्रोल करने के लिए दिल्ली सरकार ने कुछ नरने लिए हैं आज LG साथ के साथ मीटिंग हुई थी और सबने मिलके ये निरने लिए हैं कि वीकेंड के उपर कर्फ्यू दिल्ली के अंदर लगाया जाएगा इसका कारण ये है कि लगबग हफ्ते के दौरान वर्किंग डेज के दौरान आदमी को अपनी कमाई करने के लिए जाना होता है आदमी को अपने काम पे जाना होता है लेकिन वीकेंड में अक्सर जो लोग निकलते हैं वो अपने एंटर्टेन्मेंट के लिए या दूसरी अक्टिविटीज के लिए निकलते हैं जो कि कर्टेल की जा सकती है जो कि जिसके उपर अंकुष लगाया जा सकता है उससे बहुत ज़्यादा लोगों को दिक्कत नहीं होनी चाहिए इसलिए चेन तोडने के लिए वीकेंड के उपर ताकि लोग ज़्यादा संपर्क में ना है वीकेंड के उपर कर्फ्यू लगाया जा रहा है लेकिन इस कर्फ्यू की वजए से जो एसेंशल सर्विसें मालीजे आपको अस्पताल जाना है मालीजे आपको एइपट जाना है एक और भी बड़ी चीज है कि यह शादियों का सीसन है और कैसे लोगों की अलरी शादी की डेट्स डिसाइड हो चुकी है सबकुश तयारिया हो चुकी है हम नहीं चाहते कि उनको किसी तरह की तकलीफ हो ऐसे लोगों को जो essential services हैं और खास कर जो शादिया हैं उनको हम curfew passes देके उनको allow करेंगे उनका movement हम allow करेंगे वो curfew passes के apply कर सकते हैं और उनको जल्द से जल्द बिना किसी harassment के हम curfew passes देंगे malls, gyms, spas और auditoriums को फिलहाल बंद करने के निर्देश दिये जा रहे हैं cinema halls 30 प्रतिशत की capacity पे चल सकते हैं weekly markets जो हैं वो एक weekly market per day per zone के हिसाब से allow किया जाएगा और weekly market में ज्यादा भीड़ ना हो इसके लिए भी special इंतिजाम कुछ किये जा रहे हैं जिसके आज order निकाले जाएंगे restaurants में अब वहाँ बैठके खाने की इजाज़त नहीं होगी केवल home delivery permit की जाएगी और सभी markets के अंदर public places के अंदर enforcement को और ज्यादा सक्त किया जाएगा ताकि social distancing और mask को implement किया जासे के ताकि लोग mask पहनें अब ही हम देख रहे हैं कि कई सारे लोग बिना mask के घूम रहे हैं कि आपकी सेहत के लिए दूसरों की सेहत के लिए नुकसान दायक हो सकता है यह सारे restrictions हम आपके लिए लगा रहे हैं आपके परिवार के लिए लगा रहे हैं आपकी सेहत के लिए लगा रहे हैं आपकी जिंदगी के लिए लगा रहे हैं मैं समझ सकता हूँ कि इंडिस्टिक्स पूर्ण मेरे से होगी इस वक्ता